नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे Rg Support Boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यहाँ पे अगर आपके मोबाइल में यहाँ पे कुछ इस तरीके से Display over other apps करके ये वाला जो प्रॉब्लम आ रहा है, इसको अगर आप फिक्स करना चाहते हो तो कैसे फिक्स कर सकते हो, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दो एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उनको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है और आपको अबाउट फ़ोन पे क्लिक कर देना है। बिल्ड नंबर पे आपको चार से पाँच बार यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना स्क्रीन लॉक डालना है और फिर दोस्तों यहाँ से बैक आना और आपको यहाँ पे जो सिस्टम वाला जो सेटिंग है इसके अंदर आना और यहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले अपने फ़ोन का डेवलपर ऑप्शन इनेबल करना होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो दो एप्लीकेशन मैंने आपसे इंस्टॉल करवाए हैं, इसमें से सबसे पहले आपको यहाँ पर app ओप्स करके जो एप्लीकेशन है इसको आपको ओपन करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करना है, फिर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओपन सिजकू पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब आपको सबसे पहले पेयरिंग पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपको डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे वायरलेस डबिंग पे आपको क्लिक करना होगा। और दोस्तों ये मेरा जो सेटिंग है यहाँ पर ऑन हो चुका है। अगर आपके केस में ये ऑन नहीं होता है तो आपको अपने वाईफाई से कनेक्ट करना होगा। अगर आपने मोबाइल के डेटा से आप ये सेटिंग करोगे तो हो सकता है कि आपके फ़ोन में ये सेटिंग ना ऑन हो, तो आपको यहाँ पर अपने दूसरे फ़ोन से इंटरनेट लेना है वाईफाई के जरिए, ठीक है। आपको वाईफाई कनेक्ट करना होगा अपने मोबाइल में, अपना मोबाइल का डेटा बंद कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर इस सेटिंग को ऑन करने के बाद यहाँ पे वायरलेस डबिंग पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है pair device with pairing code, इस पे आपको क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आपके पास यहाँ पे नोटिफिकेशन आएगा, इंटर पेयरिंग कोड पे आपको क्लिक करना है और ये जो आपको कोड यहाँ पे दिख रहा है यही आपको ऊपर टाइप कर देना है, ठीक है। तो चलिए ये वाला जो कोड है ये मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो इसी तरीके से आपको भी ये कोड डालना होगा, ठीक है। इस तरीके से आप कोड डाल दीजिए यहाँ पे, जैसे मैंने डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे इस बटन पे आपको क्लिक करना और दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पे पेयरिंग सक्सेसफुल लिख के आ चुका है और ये पेयर हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। यहाँ से बैक आने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर जो app ओप्स करके ये जो एप्लीकेशन है इसको आपको यहाँ पर रीट्राई करना होगा यहाँ पे। और उसके बाद दोस्तों अभी सॉरी यहाँ पर आपको दोबारा से इसी में आना है। ये जो हमारा एप्लीकेशन है इसमें हम दोबारा से आ जाएंगे। आने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम एक बार बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पे इसमें बैक करेंगे। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट का एक बटन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे की तरफ आना और अभी हमने जो सेटिंग ऑन किया था ये वायरलेस डबिंग वाला, इसको आपको एक बार ऑफ करना है, फिर से आपको इस तरीके से ऑन करना है। फिर आपको दोस्तों यहाँ से बैक आना है। बैक आओगे तो यहाँ पे इस तरीके से ये प्रोसेस होगा। अब आपको यहाँ पे थोड़ा इंतजार करना होगा।
और फिर ये कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। अब इतना काम करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आना होगा दोबारा से इस वाले एप्लीकेशन में, जो हमारा app ओप्स करके जो एप्लीकेशन था, इसमें हम जैसे आएंगे कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा। अब आपको यहाँ पर अलाउ कर देना होगा इसको। जैसे आप अलाउ करोगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके फ़ोन के जितने एप्लीकेशन हैं वो सभी यहाँ पे लोड होकर के आ जाएंगे। अब इसमें आपको दोस्तों वो एप्लीकेशन सेलेक्ट करना है जिसमें आपको प्रॉब्लम हो रहा था। जैसे यहाँ पर मेरा जो स्क्रीन रिकॉर्डर एप्लीकेशन है इसमें ये प्रॉब्लम आ रहा था। तो इस तरीके से अगर आपको कोई ऐप लॉक है या कोई और एप्लीकेशन है जिसमें ये सेटिंग ऑन नहीं हो रहा था, उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया, सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो लिख के आ चुका है Display over other apps करके, ठीक है। तो अब आपको सिंपल से इस पर Click करना है। Click करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अलाउ पे Click कर देना है, ठीक है। जैसे आप अलाउ करोगे तो यहाँ पर अलाउ लिख के आ चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो। इतना काम करने के बाद ये आपका जो सेटिंग है ये हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाओगे उसके बाद चलिए दोस्तों हम यहाँ पे इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों अब हम दोबारा से इस पर Click करते हैं और यहाँ पर अलाउ पे मैं Click करता हूँ। और उसके बाद दोस्तों ये जो हमारा सेटिंग ऑन नहीं हो रहा था पहले, अब जब यहाँ पर मैं Click कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो ये ऑन हो चुका है मेरा यहाँ पे। और इसी तरीके से अगर मुझे कुछ स्क्रीन पे ऐड करना तो वो अब यहाँ पे इजीली ऐड हो जाएगा, जो कि पहले यहाँ पर ऐड नहीं हो रहा था। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर अपने इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। अगर आपके भी फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रहा था तो इसी तरीके से आप सही कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर भी मेरा यहाँ पे आप देखोगे ये प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा था प्लीज़ कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। और दोस्तों अगर इसके अलावा अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए या फिर इस प्रोसेस को करने में कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरे इंस्टाग्राम आईडी का।